हेलो दोस्तों, welcome to rapidcheck channel, जहां पे आपको मिलेंगे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और अपडेट्स। तो आज मैं आपके लाया हूं the Kia show of auto expo 2023। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या kia ने लॉन्च किया है, कौन-कौन सी गाड़ी kia ने लॉन्च की है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप जो गाड़ी देख रहे हैं वो है kia की Sonet. Kia Sonet GT line है, बारह लाख चौरासी हज़ार रुपये इसका प्राइस है। छः कलर में गाड़ी आती है जिसमें दो डुअल टोन है। एलईडी हेडलैम्प्स आप सामने की तरफ देख सकते हैं, टाइगर नोज ग्रिल को देख सकते हैं। kia कनेक्टेड ऐप है, आर सिक्सटीन के क्रिस्टल कट अलॉय व्हील्स हैं, सेवन स्पीड डी सी टी में दोस्तों आती है ये। साथ में इसके अंदर आपको दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं, one point five litre C R D I diesel, one litre T G D I petrol, और साथ में 10.25 इंच की टच स्क्रीन आप यहाँ से इसके अंदर देख सकते हैं। फ्रंट वेंटिलेटेड सीट्स देखने को मिलती हैं, एयर प्यूरीफायर देखने को मिलता है, ड्राइव मोड्स हैं इसमें डिफरेंट डिफरेंट तरीके से, ऊपर की तरफ आपकी सनरूफ है। साथ में सेवन स्पीकर्स का बोस म्यूजिक सिस्टम देखने को मिलता है। और यहाँ से आप इसकी लाइट्स को देख सकते हैं, जीटी लाइन की ब्रांडिंग है, ये टी जी डी आई में है, मतलब ये वन लीटर पेट्रोल इंजन है। तो ये थी पहली शोकेस गाड़ी kia की तरफ से जो कि इंडियन मार्केट्स में अभी अवेलेबल है और आप जाके इसको खरीद सकते हैं। दूसरी गाड़ी जो kia ने हमको दिखाई थी वो है kia Seltos की GT line. GT express model है, 17.39 lakh rupees ex showroom. Front में कैमरा है, इसका मतलब 360 डिग्री कैमरा का सपोर्ट है। जीटी लाइन की ब्रांडिंग यहाँ पे दी गई है। टाइगर नोज ग्रिल सामने की तरफ, आइस क्यूब फॉग लैम्प्स, ये है आपके automatic headlamps, full LED headlamps है दोस्तों। ये आर सेवनटीन के crystal cut alloys, red brake calipers, चारों टायर्स में आपके डिस्क ब्रेक्स हैं, ऑटोमेटिक मॉडल आप यहाँ पे देख रहे हैं। और ये है आपके इंटीरियर सीट्स, ऊपर की तरफ आपकी सनरूफ है। इंटीरियर में आपको 10.25 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, 8 इंच का हेड्स अप डिस्प्ले है, बोस का 8 स्पीकर साउंड सिस्टम है। आपको यहाँ पे डिफरेंट ड्राइव मोड्स भी दोस्तों देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट इस मॉडल के अंदर आपको पैडल शिफ्टर्स भी देखने को मिलते हैं। साथ में आपकी जो मूड लाइट्स हैं वो भी हैं। पीछे की तरफ आपकी heart beat LED tail lights हैं, जीटी लाइन की ब्रांडिंग है और पीछे आपका kia का नया लोगो और क्रोम का एक अच्छा हाईलाइट दिया हुआ है। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो ये टॉप एंड वेरिएंट है, आप इसको परचेस कर सकते हैं। इंडियन मार्केट्स में इस टाइम अवेलेबल है ये और बहुत ही वैल्यू फॉर मनी मॉडल है। Seltos के अंदर हमको छः कलर ऑप्शन देखने को मिलते हैं, साथ में तीन ड्यूअल टोन का ऑप्शन भी हमको kia ने दिया है, तो आप जाके खरीद सकते हैं। तीसरी जो गाड़ी है इस पर kia ने काफ़ी ज़्यादा फोकस किया है इस बार, वो है kia Carens। Kia Carens का एक्स शोरूम प्राइस है ten lakh twenty five thousand, जाता है एटीन लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड तक। आठ कलर में आती है, दो इंटीरियर ऑप्शंस के साथ। इनसे देखने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। स्टार मैप एलईडी डीआरएल्स हैं, फुल ऑटोमेटिक एलईडी हेडलैम्प्स हैं, आर सिक्सटीन के क्रिस्टल कट अलॉय व्हील्स दिए गए हैं। यह है दोस्तों आपका इंटीरियर जो कि ड्यूअल शेड के अंदर है। 10.25 इंच का आपको देखने को मिलता है टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, 12.5 इंच का एलईडी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, 64 कलर एम्बिएंट लाइट है, 8 स्पीकर्स का बोस म्यूजिक सिस्टम दिया गया है। साथ में दोस्तों इसके अंदर काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं जैसे कि फ्रंट वेंटिलेटेड सीट्स, और साथ में आपको यहाँ पे सिक्स एंड सेवन सीटर दोनों का ही ऑप्शन देखने को मिलता है। तीन इंजन में आती है ये, दो पेट्रोल, पहला है 1.4 लीटर का टी जी पेट्रोल, दूसरा है आपका 1.5 लीटर का पेट्रोल और तीसरा है आपका 1.5 लीटर का डीजल इंजन। साथ में इसके अंदर आपको पैडल शिफ्टर्स भी देखने को मिलते हैं और डिफरेंट ड्राइव मोड्स भी देखने को मिलते हैं। दोस्तों kia ने अपनी कॉन्सेप्ट कार भी इस इवेंट में लॉन्च की है, वो है kia concept EV9। Industry को हिला के रख दिया था। ये बताया था कि आर एन डी में kia बिल्कुल भी पीछे नहीं है। 2021 लॉस वेगस शो में सबसे पहले इसको रिवील किया गया था। 22 इंच के बड़े टायर्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। काफ़ी अच्छी हाइट है इस गाड़ी की, काफ़ी अच्छी लेंथ है। सोलर पैनल बिल्ट रूफ है इसकी। साथ में आपको पॉपअप स्टीयरिंग देखने को मिलता है जो आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाएगा। 27 इंच का अल्ट्रा वाइड डिस्प्ले है और साथ में आपको कैमरा देखने को मिलता है इंस्टेड ऑफ मिरर्स। जो आप साइड में देखते हैं वो कैमरा है, मिरर्स नहीं है। आपकी जो डिस्प्ले है वो स्क्रीन पे आ जाएगी। साथ में आपको 483 किलोमीटर की रेंज देखने को मिलती है। अल्ट्रा फास्ट चार्जिंग है, 10 से 80% सिर्फ 20 से 30 मिनट में चार्ज हो जाती है। तो कैसी लगी आपको kia की कॉन्सेप्ट कार, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। I hope आप सबको पसंद आएगी। इसके बाद जो गाड़ी kia ने लॉन्च की थी वो है kia KA4। ये अपडेटेड मॉडल है कार्निवल का। इसके अंदर आपको टाइगर नोज ग्रिल देखने को मिलती है और ये बहुत ही शानदार लगती है दिखने में, बहुत ज़्यादा बड़ी है। Seven nine and eleven seat configuration के साथ आती है। दो इंजन आते हैं, 201 horse power 2.2 litre diesel engine और 296 horse power 3.5 litre petrol engine. India में डीजल ही आएगा जहाँ तक है। 12 स्पीकर का साउंड सिस्टम है, बोस की तरफ से ड्यूअल सनरूफ है, वीआईपी लॉन्च सीट्स हैं और साथ में आपको दो साढ़े बारह इंच की डिस्प्ले देखने को मिलती है। एडास फीचर्स हैं, फुली फीचर पैक्ड गाड़ी है। यहाँ से आप इसके आर नाइनटीन के क्रिस्टल कट अलॉय व्हील्स देख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा बड़ी है दिखने में। I hope India के अंदर जल्दी आ जाइए। और इनफैक्ट इसकी जो बैक एंड साइड है ये भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, फुल एलईडी इसकी टेल लाइट्स हैं, kia का नया वाला लोगो। अब देखते हैं कब kia इसको India में लॉन्च करती है और काफ़ी अच्छी गाड़ी होने वाली है। मैंने आपको बताया था जो kia Carens है इस पर काफ़ी ज़्यादा फोकस दिया है। तो kia ने दो पर्पस बिल्ड व्हीकल्स निकाले हैं। पहली आपकी kia Carens की पुलिस कार जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं। इसमें भी आपको फुली फीचर पैड kia की गाड़ी है। ये kia Carens का टॉप एंड वेरिएंट है। इसके अंदर आपको सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं। ये पर्पसली बिल्ड की गई है। इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स लगाए गए, जैसे यहाँ पे आप बटन्स देख सकते हैं। ये डिफरेंट पुलिस की एक्टिविटीज़ के लिए, जैसे जो भी डिस्प्ले कराना चाहते हैं वो ऊपर की तरफ, मैं आपको बैक एंड साइड से दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे लिखा है रिस्पॉन्सिबल ड्राइविंग, तो ये सब आप यहाँ पे डिस्प्ले करा सकते हैं और इस तरफ से भी आप इंटीरियर को देख सकते हैं। रियर सीट्स इसकी फोल्ड की गई हैं और आई होप इंडियन पुलिस इस गाड़ी को जल्दी यूज़ करना स्टार्ट कर दे। तो ऊपर वाली स्क्रीन पे आप कुछ भी चाहें डिस्प्ले करा सकते हैं। साथ में पुलिस लाइट्स दी गई हैं ऊपर और उसको कंट्रोल करने के लिए आपको यहाँ पे सारे बटन्स देखने को मिलते हैं। आप इस बटन से कुछ भी ऊपर जाके डिस्प्ले करा सकते हैं। तो चोरों की तो बहुत मौज आने वाली है क्योंकि इतनी शानदार गाड़ी में उनको बैठ के जाने को मिलेगा। दूसरी kia की जो पर्पस बिल्ड व्हीकल है बहुत ही शानदार है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरी है आपकी kia की एम्बुलेंस और ये मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। बहुत सारे हॉस्पिटल्स इसको काम में लाएंगे क्योंकि इसके अंदर सारे के सारे एडवांस फीचर्स हैं। और यहाँ से आप देख सकते हैं ये भी टॉप मॉडल है kia Carens का, मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में ही आ जाएगा ये। ये वाला जो है ये मैनुअल है, इसके अंदर आपको ऑक्सीजन के सिलेंडर्स भी देखने को मिलते हैं। सारे के सारे जो आपके सेफ्टी फीचर्स हैं वो यहाँ पे दिए गए हैं। और इनफैक्ट जो पेशेंट को एक एम्बुलेंस में यूज़ चाहिए उससे ज़्यादा ही आपको फीचर देखने को मिलेंगे। पूरा मॉनिटरिंग वगैरह सब कुछ यहाँ पे दिया गया है, तो पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छी गाड़ी होने वाली है ये। और यहाँ पे डॉक्टर का साइन आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये भी आप इसके इंटीरियर्स को अच्छे से देख सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे से इसको बिल्ड किया है kia ने और मेरी एक्सपेक्टेशन से काफ़ी अच्छा बिल्ड किया है। तो I hope ये भी इंडियन रोड्स पे जल्दी दिखाई देगी। दोस्तों ये जो गाड़ी है वो मेरी फेवरेट लॉन्च है kia की तरफ से, ये है kia EV6। आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है dual LED headlamps with adaptive driving beam. साथ में आपको 605 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देखने को मिलता है। ऑल व्हील ड्राइव में भी आती है, डिफरेंट ड्राइव मोड्स हैं, शिफ्ट बाय वायर ट्रांसमिशन दिया हुआ है, आर नाइनटीन के क्रिस्टल कट अलॉय व्हील्स दिए हुए हैं यहाँ पे। साथ में इसके अंदर आपको व्हीकल टू लोड देखने को मिलता है, जिससे अंदर आप 3.6 किलोवाट की पावर आउटपुट से मल्टीपल डिवाइसेस को चार्ज कर सकते हैं इन या आउट, गाड़ी के अंदर या बाहर। साथ में आपको फ्लैश डोर हैंडल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये इंटीरियर है, इंटीरियर्स में आपको अच्छे से आप दिखा देता हूँ। इसके अंदर आपको देखने को मिलता है हेड्स अप डिस्प्ले, 12.3 इंच का curve touch screen with inbuilt navigation, 360 degree camera support, 12.3 inches का कर्व ड्राइवर डिस्प्ले भी दिया हुआ है। साथ में मेरिडियन का 14 स्पीकर साउंड सिस्टम है, 10 एडास फीचर्स हैं। साथ में हम बात करें इसकी अल्ट्रा फास्ट चार्जिंग की, तो ये 18 मिनट में चार्ज हो जाती है, 10 से 80 परसेंट विद 350 किलोवाट चार्ज है। तो आप सोच सकते हैं कितनी ज़्यादा चार्ज हो जाती है। साथ में इसके ना 708 किलोमीटर की रेंज है जो अभी तक किसी गाड़ी में नहीं आई। एंड I hope ये चेंज जो रेंज का है वो इंडस्ट्री को डिस्टर्ब कर देगा। 0 टू 100 इन 5.2 सेकेंड 5 कलर में आती है। रियर में आप देख सकते हैं इसकी कनेक्टेड टेल लाइट्स को। जीटी लाइन का जो प्राइस है वो है 60.95 लाख रुपीज़ और GT line all wheel drive का प्राइस है 65.95 लाख रुपीज़। तो I am looking forward to this car और मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आई। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये गाड़ी कैसी लगती है। अब चलते हैं सेकंड लास्ट गाड़ी पे जो kia ने लॉन्च की थी, वो है Kia Seltos X line. 18.69 lakh rupees ex showroom price है। इसके अंदर भी आपको देखने को मिलता है premium matte finish X line logo seats, R eighteen के क्रिस्टल कट अलॉय व्हील्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, टाइगर नोज ग्रिल, और साथ में इस तरफ मैं आपको दिखाऊं ये इसकी साइड प्रोफाइल का फुल लुक है। आप यहाँ से भी इसकी 360 डिग्री कैमरा का सपोर्ट देख सकते हैं। और ये है इस गाड़ी का इंटीरियर। दो इंजन ऑप्शन में आती है, 1.5 litre C R D I diesel engine और 1.4 लीटर T G D I petrol. ऊपर की तरफ आप सनरूफ को देख सकते हैं, सिर्फ ऑटोमेटिक में आती है।
और इसके अंदर आपको 10.25 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलता है, एआई वॉइस असिस्टेंट के साथ 8 इंच का हेड्स अप डिस्प्ले है, डिफरेंट ड्राइव मोड्स हैं, डिफरेंट ट्रैक्शन कंट्रोल है, साथ में 360 डिग्री कैमरा का सपोर्ट मैं बता ही चुका हूँ, बोस का 8 स्पीकर साउंड सिस्टम है। तो ये भी आप चाहते हैं तो इंडियन मार्केट्स में खरीद सकते हैं, बहुत ही अच्छी गाड़ी है। लास्ट गाड़ी जो kia ने शोकेस की थी वो है Kia Sonet X line, 13.64 lakh rupees ex showroom price है। यहाँ पे आप टाइगर नोज ग्रिल देख सकते हैं और साथ में इसकी full LED automatic headlamps, R sixteen के crystal cut alloy wheels, automatic में ही ये गाड़ी आती है। 1 litre T G D I petrol engine और साथ में आता है 1.5 litre C R D I diesel engine, सिर्फ ऑटोमेटिक में आती है। ये है आपका इंटीरियर, 10.25 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, साथ में ये है आपकी ड्राइवर डिस्प्ले, ये भी आपकी डिजिटल में ही आता है। डिफरेंट आपको ड्राइव मोड्स देखने को मिलते हैं। और दोस्तों ये जो कलर है बहुत ही शानदार है, आप बाहर से कराने जाएंगे इतना मज़ा नहीं आएगा जितना kia ने आपको करके दिया है। इंटीरियर से भी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों कैसे लगे वीडियो कमेंट सेक्शन में बताइए। इस वीडियो को लाइक करे बिना कहीं मत जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना भी कहीं मत जाइएगा। ये सारी गाड़ियाँ थी जो kia ने हमको autoexpo 2023 में शोकेस की थी।